आज का टॉपिक है घर्षण एक आवश्यक बुराई। तो पहले जानते हैं कि घर्षण आवश्यक क्यों है, फिर समझाएँगे कि बुराई इसे क्यों कहा गया है। तो इसकी आवश्यकता को समझ लेते हैं, यानी क्यों जरूरी है। तो देखिए, बिना घर्षण के एक कार के पहिए सड़क पर पकड़ नहीं बना पाएँगे। अगर घर्षण नहीं होगा, Friction नहीं होगा, तो कार जैसे जा रही है सड़क पर, तो जो कार के पहिए हैं वो सड़क पर पकड़ नहीं बना पाएँगे और वह अपने अक्ष पर ही घूमते रहेंगे। और जब अक्ष पर घूमते रहेंगे तो कार आगे नहीं बढ़ेगी, अर्थात बिना घर्षण के कार आगे नहीं बढ़ पाएगी, उसके पहिए अपने अक्ष पर ही घूमते रह जाएँगे। तो पहली आवश्यकता तो ये हुई कि घर्षण जरूरी है ताकि कोई भी मोटर गाड़ी है तो वो चल पाए। फिर अगला है, कार के अंदर क्लच एक ऐसा कलपुर्जा है जिसमें प्लेटों को एक साथ इसलिए दबाया जाता है जिससे शक्ति को इंजन से पहियों तक पहुंचाया जा सके। मतलब जो क्लच होता है, इस क्लच को दबा करके क्या किया जाता है कि शक्ति को इंजन से पहियों तक पहुंचाया जाता है और बिना घर्षण के क्लच फिसलकर मुक्त हो जाएगा तथा शक्ति को आगे नहीं भेजेगा। मतलब अगर घर्षण नहीं होगा तो क्लच क्या करेगा, फिसल जाएगा और फिसल कर बिल्कुल मुक्त हो जाएगा, फ्री हो जाएगा, जिससे शक्ति को आगे नहीं भेज पाएगा। फिर अगला है, जब आप अपनी कॉपी पर कुछ भी लिखते हो तो अगर कॉपी के कागज और आपके पेन की स्याही के बीच कोई घर्षण नहीं होगा तो ऐसा संभव नहीं हो पाएगा। केवल घर्षण के कारण ही कागज स्याही को सोखता है या आप कागज पर लिख पाते हो। मतलब ये हुआ कि जब भी हम किसी कॉपी पर लिखते हैं तो कागज और पेन की जो स्याही होती है उसके बीच घर्षण लगता है। घर्षण लगने से हम लिख पाते हैं, अगर घर्षण नहीं होगा तो हम लिख नहीं पाएँगे। फिर अगला है, यदि आप अपने पेन से एक कांच पर लिखते हो तो क्या होता है? अगर कांच पर पेन से लिखो तो क्या होगा? कांच पर कुछ भी नहीं लिखा जाता है, आप लिख नहीं पाते हो ठीक से, क्योंकि कांच स्याही सोखने के लिए पर्याप्त घर्षण उपलब्ध नहीं करा पाता है। मतलब कांच पर घर्षण नहीं लगता है सही से, इसलिए कांच पर आप सही से लिख नहीं पाते हो, जबकि कॉपी पर घर्षण अच्छे से लग जाता है, इसलिए आप अच्छे से लिख पाते हो। मतलब लिखने के लिए भी घर्षण की आवश्यकता होती है। फिर अगला है, घर्षण वस्तुओं को पकड़ने के लिए सहायक होता है। किसी भी वस्तु को पकड़ने में सहायता करता है। हम लकड़ी के पटरे को आसानी से पकड़ सकते हैं, लेकिन कांच की चादर को नहीं। आप जितनी आसानी से लकड़ी के पटरे को पकड़ सकते हैं, उतनी आसानी से कांच की चादर को नहीं पकड़ सकते हैं। ऐसा केवल और केवल घर्षण के कारण होता है। चलिए अब जानते हैं कि घर्षण को आवश्यक बुराई क्यों कहा गया है। कहा गया आवश्यक बुराई है। तो देखिए, घर्षण के दोष या बुराई क्या क्या हैं। पहला है, घर्षण वस्तुओं को घिस देता है। जैसे जूते के तले हैं, पेंच है, टायर है, बेयरिंग है, इन सभी वस्तुओं को जो घर्षण है ये घिस देता है। फिर अगला है, घर्षण के कारण ऊष्मा उत्पन्न होती है। अगर घर्षण लगेगा तो ऊष्मा उत्पन्न होगी, जिससे मशीनों के घूमने वाले पुर्जे तथा ऑटोमोबाइल गर्म हो जाते हैं। और जब ऊष्मा उत्पन्न होगी तो मशीनों के जो घूमने वाले पुर्जे होते हैं, जो ऑटोमोबाइल होते हैं, वो गर्म हो जाएंगे, हीट करेंगे। इससे केवल ऊर्जा और ईंधन की क्षति ही नहीं होती है, मतलब ये नहीं कि हाँ केवल ऊर्जा और ईंधन की क्षति हुई, बल्कि मशीन के रगड़ खाने वाले पुर्जे घर्षण बल के कारण टूट फूट जाते हैं। जो रगड़ खाते रहते हैं वो पुर्जे टूट फूट जाते हैं। तो देखिए, घर्षण की आवश्यकता भी मैंने आपको बताया और बुराई भी बताया। अब आप समझ गए होंगे कि घर्षण को एक आवश्यक बुराई क्यों कहा गया है। समझ गए हो तो वीडियो को लाइक और शेयर कीजिए। चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। धन्यवाद।